विश इंदू परिशद यूवा शाखा बजरंग दल मयला शाखा मातर शकती वा दुर्गावाहिनी की परतियेक परखंड में चल रही बैठक के करम में मंगलवार को वेप प्रांथ का रहाले में आजाद नगर परखंड प्रेमचन नगर परखंड आरिय नगर परखंड और विश्रू नगर परखंड की संयुक्त बैठक आयोजित हुई बैठक में बजरंग दल के सह प्रांत संयोजग दुर्गेश तिरपाटी वेप महावंतरी मुकुंद शुकल मानगर अध्यच विजय खेमका मानगर उपाध्यच विश्रू मानगर संयोजग देवी लाल गुपता सहित बजरंग दल के कई पतादिकारी और सदसे मौजुद रहे बैटक में मुकुरूप से गोरखपूर में 13 अगस्त को अखंड भरत संकल्प दिवस पर आयोजित होने वाले करेक्रमों की रूप रेखा हिंदुओं के पलायन को रोकने के उदेश से अगस्त मा में बजरंग दल द्वारा अमरनाथ यात्रा की तैयारी और हिविश हिंदु परिशत के अस्तापना दिवस को सफल बनाने पर चर्चा की गई समीति को पूरा करके लियाने का विवेदर था ताकि आने वाले काल करने आपकों की उसारी दर्चों पर्चम करका यह मानना है कि छोज़वार्गास को जो आजादी मिली वो खड़ीत आ जाली हमारा भारत आजाद तो हुआ लेकिन दो तुकड़े में उसमें दी तुकड़ और आज जो परिस्थिती में आतंगवार्ग सेनाज के उपर जो हमला हो रहा है जम्मु कस्मीर में बजंग दल विश्वुद्व प्रसद का मानना है इस सब का एक मांतर प्रिकल्प है कि पुना भारत मांका वो अखन शरूप वापस आये और भारत एक अखन राज्य के पूरे भारत पर रखता है इसमें बजंगल के नौजवान भारत मांकी चाणों की सुमन लेते हैं कि हम आपके अखन शरूप को फिर वापस लाएंगे और पांच कलम राज बिंडी के तरब चलने का कारिक है वही कारिकम हमारा महानगर में 13 तारिक को दूआ है कि होगा उस क को उस कारिकम को कैसे सफ़ल मनाया जाए कैसे हम लोग वह सख्था के साथ नंचा जाए आज ही पैटा कमुद्धिस यही है कि हम इस कारिकम को कैसे बनाएं दूसरा विश्या है आने वाले अगस महीने में बजंगल की एक सांसी क्यात्रा चलती है पुरा अमर्नाथ नांक से एक कुछ तीले के मंडिक तशीर में एक मंदिर है जो पाकिस्तान बाटर से मांद तीन किरो मिटर कुरी करें वहां पर हिंदू की आवादी के और एक प्रुप्रप्त है पर हिंदू का पलाएं लगाता रहो रहा था वर 2005 में वहां के नागर्कों ने और सेना बजंगल से कहा कि आप लोग इस यात्रा को शुरू करें यात्रा लगोर स्क्राफ हो गई है तो यहां का पलाएं भी रुकेगा और यह यात्ता यह बहुत ही एथी हासिक स्फलेश्व जो आज बनेगी, वहाँ पर फुटो तारिकम बताए जाएगा, वह तारिकम कैसे करता है, वो आगे सर्चा की जाएगा.